वेलकम टू माई चैनल आज मैं आपके साथ शेयर करने चारू लेमन एसेंशिल और इससे स्कीन लाइटनिंग और ब्राइटनिंग होती है इसे बहुत से बैनेफिट होते है आप इससे फेस्ट मिस्ट भी बना सकते हो लोशन क्रीम में दो से तीन ड्रॉप डाले फिर इसे चार यूजिस बताऊँगी क्लिंजिंग मिलक मैं तीन स्पून रोव मिलक कर दो से ड्रॉप लेमन एसेंशिल ओईल फिर अच्छे से मिक्स कीजिए आपके फेस्ट पर सर्कुलर मोशन पर मसाज करें इससे आपके सारी डर्स्ट निकल जाएगी स्कीन ग्लो करेगी स्क्रब बनाने के लिए वन स्पून कॉफी वन स्पून आलोवरा जल दोस से ड्रॉप पर लेमन एसेंशिल ओईल मिक्स अच्छे से कीजिए फेस पर सर्कुलर मोशन पर मसाज कीजिए यह स्क्रब आपकी डेड़ स्कीन निकालेगी स्कीन से टैनिंग रिमूव हो जाएगी और आपकी स्कीन बहुत ग्लो करेगी मसा जल बनाने के लिए एक स्पूंड एलोवेरा जल दो ड्रॉप एसेंशिल ओईल जिसे ड्राइ स्कीन है वो बदाम ओईल एक स्पूंड डाले फिर अच्छे से मिक्स कीजिए फेस पे सर्कूलर मोशन पे मसाज कीजिए इसे स्कीन आपकी टाइट होगी फेस मास्क बनाने के लिए टू स्पूंड कर्ड वन एंड हाफ मुलतानी मिट्टी पाउडर टू ड्रॉप पर लेमन एसेंशल ओईल अच्छे से मिक्स कीजिए इसे ड्राइ होने तक रहने दीजिए फेस पे यह फेस पेक से अपकी स्कीन इवन टून बनेगी और बहुत नाच्छल ग्लो आएगा आपकी स्कीन पे लेमन एसेंशल ओईल से स्कीन के सारी टैनिंग निकल जाती है आपकी स्कीन लाइटनिंग बनती है ब्राइटनिंग बनती है इससे आप हफते में दो बार यूज करें वन मंथ में आपको बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा आपका स्कीन का टेक्स्चर चेंज हो जाएगा अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और मेरे अगचे कीजिए हएं।